स्टापलस की सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में अभीरा प्रेगनेंट है और ये कोड़ न्यूज अब वो अर्मान के साथ शेयर करना चाहती है इसी के चलते अभीरा एक सप्राइज प्लान करती है एक क्याफे में जहां वो एक केक भी ओर्डर करती है जिस केक पर लिखा होता है बेबी शर्मा पोडार वहीं मॉनिटर पर भी वो अपनी प्रेगनेंसी की अनाउंस्मेंट की तयारी करती है अर्मान के लिए और इस वज़ा से कैफे में जितने भी लोग होते और स्टाफ होता है उन सबको पता होता है कि अभीरा ने ये सप्राइज प्लान किया है और वो प्रेगनेंट है अभीरा को भूक लगने लग जाती है केख को देखकर वो एक्साइटड भी होती है बड़ वो खुद को रोपती है कि उसे अकेले खाना स्टार्ट नहीं करनाचाहिए और अर्मान का इंतिजार करना चाहिए अर्मान वहाँ से निकल चुका है और उसे नहीं पता है कि वो कैफे में अभीरा से मिलने जा रहा है या अभीरा ने उसे वहाँ पर बुलवाया है जब तक अभीरा अर्मान का वेट कर रही होती है वो सोचती है कि करवा चौध पर भी भूके रहने से उसकी तब्यत खराब हो गई थी इसलिए उसे खा लेना चाहिए पर वो नहीं खाती और बेहोश हो जाती है अर्मान वहाँ पर आता है ये ना जानते होए कि अभीरा वहाँ पर है पर उसे बेहोशे की हालत में देखकर बहुत जादा परेशान हो जाता है और डॉक्टर अर्मान को बताती है कि अभीरा प्रेगनेंट है और उसे ऐसी हालत में ऐसे नहीं गुमना चाहिए खाली पेट और complications के बारे में भी बोलती है और अर्मान को समझ नहीं आता है कि वो इस पर कैसे react करे क्योंकि उसे realize होता है कि सिर्फ वही है जिसे नहीं पता कि अभीरा pregnant है और क्याफे में जितने भी unknown लोग है वो भी जानते हैं अभीरा की pregnancy के बारे में उसने ही plan किया था सब कुछ और वो बताने ही वाली थी और cake दिखाने लगती है monitor दिखाने की कोशिश करती है लेकिन इतने में doctor उसे sandwich खिला देती है और उसे बोलती है कि उसे nutrition खाना चाहिए जब अभीरा उठकर अर्मान की तरफ जाने लगती है तो वो doctor फिर से अभीरा को बिठा देती है और बोलती है कि उसे rest करना चाहिए अर्मान यहाँ पर अभी कुछ भी react नहीं करता और चुप चाप corner में खड़ा रहता है वहीं आप ये video देख सकते हैं पर सेम आउटफिट में अर्मान बारिश में भीकता हुआ नजर आ रहा है लगता है कि अभीरा की इस pregnancy की news को digest करने में अर्मान को थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन obvious सी बात है कि अर्मान अभीरा का ध्यान तो रखता नजर आए गई रूही को पर ये सब कुछ बिलकुल पसंद नहीं आएगा